नमस्ते, बातचीत के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप सबका स्वागत। इस समय राहुल गांधी लगातार चर्चा का विषय बने हुए हैं, चर्चा में बने हुए हैं। दरअसल बीते एक दशक से जैसा हम देख रहे हैं, मोदी जी हर रोज कुछ ना कुछ ऐसा करते थे जिससे वो मीडिया में रहें, सुर्खी में रहें, उनको लेकर के बातचीत हो। अब वो बातचीत कौन से लोग करते हैं ये मायने नहीं रखता है। दरअसल राहुल गांधी इस 18वीं लोकसभा में जब से शुरुआत हुई है और खास करके जब से वो एलओपी बने हैं, तब से जिस तरीके की चीजें उनके साथ हो रही हैं, जिस तरीके का वो वक्तव्य दे रहे हैं और या जिस तरीके से वो अपनी भारत जोड़ो यात्रा को आगे बढ़ाते हुए दिख रहे हैं, ये ऐसी चीजें हो गई हैं जिसमें राहुल गांधी लगातार चर्चा में हैं, उनकी लगातार बात हो रही है और ये बातचीत जो है वो आम लोगों में हो रही है। और इससे भी बड़ी चीज ये है कि ये जो बातचीत है वो राहुल गांधी के सकारात्मक व्यक्तित्व को लेकर के हो रही है, उनके सकारात्मक कदम को लेकर के हो रही है। इनफैक्ट हर कदम सकारात्मक माना जा रहा है आम आदमी के प्रति, लोगों से जुड़ाव के प्रति और जो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने वाली बात थी उसके प्रति। क्योंकि जिस तरीके से राहुल गांधी एक के बाद एक लगातार तमाम हादसों के पीड़ितों से मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन किसी भी पीड़ित राज्य में वो जा रहे हो, किसी भी घटना वाले राज्य में वो जा रहे हो, वो सरकारों पर सवाल उठाने के बजाय सरकारों को सॉल्यूशन देते हुए दिखते हैं और सरकारों के साथ खड़े हुए दिखते हैं। वो ये बात कहते हैं कि आप मुआवजा दीजिए, मैक्सिमम दीजिए, शीघ्रातिशीघ्र दीजिए। ये नहीं कहते हैं कि सरकार की लापरवाही के चलते ये घटना हो गई। वो ये बात कहते हैं कि पीड़ितों के साथ न्याय होना चाहिए जब वो मणिपुर पहुँचते हैं, लेकिन वो ये बात नहीं कहते हैं कि पीड़ितों के साथ जो कुछ भी हुआ यहाँ पर घटना के लिए सरकार सीधे तौर पर जिम्मेदार है। सरकार की जिम्मेदारी तय करना, सरकार की कमियाँ बताने के बजाय वो लोगों को सॉल्यूशन देते हुए, लोगों के जो समस्याएँ हैं उसकी समाधान की बात करते हुए और सरकार को सलाह देते हुए, रास्ता दिखाते हुए देखे जा रहे हैं। और ये राहुल गांधी के सकारात्मक व्यक्तित्व का हिस्सा माना जा रहा है। बहुत सारे सवाल हैं, आप जैसा देख पा रहे हैं Akhil Swami सर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो इस समय राहुल गांधी को लेकर के खड़े किए जा रहे हैं, पूछे जा रहे हैं। और उसमें जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये कि राहुल गांधी हर रोज जो लोगों के बीच में जा रहे हैं, ये देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कितना बड़ा चैलेंज खड़ा कर रहे हैं। अखिल सर, क्या वास्तव में राहुल गांधी की ये यात्राएँ मोदी जी के लिए चैलेंज हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि बीजेपी के जो वरिष्ठतम नेता हैं, वो सुबह उनकी साढ़े तीन चार बजे नींद खुल जाती होगी और साढ़े तीन चार बजे वो ये पता चलाने का प्रयास करते होंगे कि राहुल गांधी कहाँ फ़्लाइट पकड़ के कहाँ जा रहे हैं। क्योंकि पिछले चार पाँच दिन के अंदर आप देखिए कि राहुल गांधी या तो हाथरस जाके लोगों के आँसू पहुँच रहे हैं, या वो गुजरात जाके मौरवी के लोगों के आँसू पहुँच रहे हैं, या वो मणिपुर जाके वहाँ के जो सताए हुए लोग हैं, परेशान लोग हैं, उनके साथ खड़े हुए हैं, रिलीफ कैंप के अंदर हैं, या वो आसाम के अंदर जहाँ पे 24 लाख लोग बाढ़ से पीड़ित हैं और घर बार छोड़ के आश्रय इधर उधर ढूंढ रहे हैं। तो वास्तविकता में राहुल गांधी ने आज के तारीख में वो चीज़ पेश की है देश के सामने, जो देश की दुखी जनता चाहती है। दे, आपने एक पिक्चर देखी होगी शायद, एक अनिल कपूर की पिक्चर थी नायक, कि जब इतनी ज़्यादा समस्याएँ बढ़ गई थी तो अनिल कपूर एक दिन के लिए चीफ मिनिस्टर बने थे। और उन्होंने लोगों की जो समस्याएँ हैं उनका समाधान करने का, क्योंकि उन्होंने खुद झेली थी वो समस्याएँ। तो राहुल गांधी जिस प्रकार से हर चीज़ का जवाब दे रहे हैं, मुकेश अंबानी सोनिया जी से मिलने गए, अपॉइंटमेंट पहले से फिक्स था, राहुल गांधी को पता था कि मुकेश अंबानी सोनिया जी से मिलने आ रहे हैं। राहुल गांधी उसके आधे घंटे पहले निकल गए जीटीबी नगर जाके, उन्होंने वहाँ के जो राज मिस्त्री थे उनके सामने जाके उन्होंने वहाँ पे उनके साथ काम किया। तो असली मुद्दा यह है कि वो देश के हर वर्ग, समाज के हर टुकड़े, अच्छा देखिए कितनी नई नई बातें पता चलती हैं जब राहुल गांधी की यात्रा को आप देखते हैं, जो मुझे खुद नहीं पता थी। जब यह पता चला कि न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन वो पहुँचे और लोको शेड, लोको ड्राइवर से जब उन्होंने बात की तो लोको ड्राइवर से कहा, साहब हमारे इंजन के अंदर टॉयलेट तो होता ही नहीं है। उन्होंने बताया कि अगर 45 डिग्री बाहर का टेम्परेचर होता है तो हमारे इंजन के अंदर 50 डिग्री का टेम्परेचर होता है। अब आप सोचिए रामप्रकाश जी, एक छोटे से केबिन के अंदर आप रहें जहाँ 50 डिग्री का टेम्परेचर हो और टॉयलेट ना हो, और आपको मानी बात है नेचुरल प्रोसेस में चीजों की ज़रूरत पड़ेगी, तो लोगों के जीवन में कितना दबाव होता है। छुट्टियाँ मिलती नहीं, वो कह रहे हैं छुट्टियों का तो प्रश्न ही आप भूल जाइए। छुट्टियों का मतलब है कि आपको वार्निंग इश्यू हो जाएगी और आपका शो कॉज नोटिस आपको इश्यू हो जाएगा। तो जो लोग सरकार पे पूरी तरह से डिपेंडेंट है, नौकरी नहीं छोड़ सकते, उनका किस प्रकार से शोषण हो रहा है। अब आप राहुल गांधी गए कनाडा, वहाँ जाके वो ड्राइवर, ट्रक ड्राइवर के साथ उन्होंने ट्रेवल किया, हिंदुस्तान के अंदर ट्रेवल किया, स्वर्ण मंदिर तक वो गए। चीज लोगों को सामने पता चली कि जो ट्रक ड्राइवर है कनाडा का, उसको एयर कंडीशन उनका अपना केबिन होता है, एक कोजी केबिन होता है, दस हजार डॉलर पर मंथ कमाता है, आठ लाख रुपए महीना, और हिंदुस्तान का ड्राइवर पंद्रह बीस हजार रुपए कमाता है। उसकी क्या जीवन की स्थिति है आप इमेजिन कर सकते हैं। दिन में वो कम से कम चार सौ पांच सौ किलोमीटर चलता है, रास्ते भर वो घूस देता फिरता है, कहीं यहाँ रुका जाता है, कहीं पीटा जाता है, कहीं वहाँ डंडा लोग उसको मारते हैं। तो राहुल गांधी जो लोगों के समाज के अलग अलग वर्गों की समस्याएँ हैं उसको सामने लेके आ रहे हैं।
और हमको भी पता चल रहा है, जो लोग हम अज्ञान थे, क्योंकि हम तो ग्रामीण क्षेत्र में इतने ज़्यादा घूमे नहीं, हम हर वर्ग में घूमे नहीं तो राहुल गांधी के माध्यम से पूरे देश को जागृति हो रही है। हमको दूसरे वर्ग, दूसरे समाज, दूसरे इकोनॉमिक क्लास के लोगों के दर्दों के बारे में कम से कम देश को पता चल रहा है। तो देश को एक दर्शन दे रहे हैं, भारतवर्ष की जो वस्तु स्थिति है उससे अवगत करा रहे हैं और दुखी लोगों के आँसू पहुँच रहे हैं और जो पैसे वाले पूंजीपति लोग हैं उनके साथ खड़े न होकर देश के दबे कुचले लोगों के साथ राहुल गांधी खड़े होकर एक विकल्प देश को दे रहे हैं।
लेकिन सर, विकल्प देने की बात तो ठीक है, पर राजनीतिक रूप से अगर हम बात करें, सियासत की बात करें, तो आज के जो दो बड़े नेता, एक नेता सदन और एक नेता विपक्ष, इनके हम राजनीति की जब तुलना करते हैं तो एक नेता वो है जो देश के हर वर्ग के निचले स्तर के व्यक्ति को जा करके गले लगा लेता है, और एक नेता वो है जो मन की बात करके और देश का कल्याण करने की बात कर देते हैं, देश को आगे ले जाने की बात करते हैं, दावे करते हैं। इन दोनों की स्थिति अगर हम देख लें तो ये तो बहुत बड़ा एक अंतर हो जाता है राजनीति का। तो ऐसे में मैं जिस चैलेंज का ज़िक्र कर रहा था, क्या फिर लोगों का जो जुड़ाव है वो धीरे धीरे शिफ्ट नहीं हो जाएगा? क्योंकि और शायद क्या इसके पीछे आप ये वजह नहीं देख रहे हैं कि जब लोगों के बीच में नहीं जाएँगे बतौर प्रधानमंत्री मोदी जी या लोगों से उनका संवाद नहीं होगा तो लोगों की दूरी बढ़ेगी और शायद उसका ही परिणाम 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने को मिला।
नहीं, पूरी तरह से देखने को इसलिए नहीं मिला कि देखिए, एक हमारे मैनेजमेंट में वर्ड आपने भी ज़रूर इसको डिस्कस किया होगा, हर व्यक्ति का स्वॉट एनालिसिस होती है, हर स्थिति की स्वॉट एनालिसिस की जाती है, strength, weakness, opportunities and threats. 2013 के अंदर यह स्थिति थी कि कांग्रेस के बारे में छवि इतनी ज़्यादा कांग्रेस की खराब हो गई थी और राहुल गांधी की खराब हो गई थी, पंडित नेहरू की, महात्मा गांधी की सोशल मीडिया के माध्यम से इतनी ज़्यादा खराब हो गई थी कि वहाँ से उबर पाना कांग्रेस के लिए संभव नहीं था, कुछ भी कर लेते तो। अच्छा, जो बीजेपी की स्वॉट एनालिसिस थी उसके हिसाब से उन्होंने ऐसा दिखाया था कि गुजरात मॉडल ऐसा मॉडल है कि उसके अंदर टोक्यो जैसी सड़कें हैं, जर्मनी जैसे ब्रिजेस हैं, जबकि बात दूसरी है कि वो जर्मनी और टोक्यो की ही फोटोग्राफ थी जो सोशल मीडिया के माध्यम से घुमाई गई थी और जनता को दिखाया गया था कि जैसे गुजरात के अंदर तो कोई समस्या ही नहीं। और ये पता चला जब मोरबी की घटना हुई और ये जो अभी गेमिंग स्टेशन की घटनाएँ हुई कि कितनी, और ये पता चला कि ये मतलब स्टेयर्स नहीं है उनके पास, फायर ब्रिगेड के पास, और तीसरी मंजिल पे लोग मर रहे हैं और उनको नीचे नहीं उतारा जा सका, तो धीरे धीरे लोगों को पता चला। तो देखिए, वास्तविकता यह है कि ये सोशल मीडिया था और जो कैपिटलिस्टों का पैसा था और पूंजीपतियों का पैसा था, इसके माध्यम से पूरा का पूरा सोशल मीडिया पे बीजेपी का और उनके तंत्र का कब्जा था। क्या महसूस करते हैं आज कब्जा है? भाई आप देखिए, 10 साल के अंदर अंतर कितना आ गया है कि जब राहुल गांधी की पार्लियामेंट के अंदर स्पीच हुई तो लाखों लोगों ने देखा, मोदी जी की स्पीच हुई तो हज़ारों लोगों ने देखा।
आसाम के अंदर आप देखिए, लाइन की लाइन लगी हुई है जनता की। मणिपुर के अंदर जहाँ 80 परसेंट मैती समुदाय के लोग हैं और 20 परसेंट कुकी समुदाय के लोग हैं, अब कुकी भी कांग्रेस को वोट दे रहे हैं और मैती भी कांग्रेस को वोट दे रहे हैं। तो आज के तारीख में देखिए 2024 के चुनाव में तब भी 15 परसेंट लोग ऐसे थे जो ये मान रहे थे कि बीजेपी कैनॉट बी डिफीटेड, इसलिए उन्होंने जाके बीजेपी को वोट दे दिया। इस इलेक्शन से उनकी भी आँखें खुल गई, वो भी ये समझ गए कि BJP not only can be defeated, they can be completely ousted. इस बार के इलेक्शंस में आपको स्थिति, जो भी नेक्स्ट इलेक्शन होंगे, अभी यूपी के बाई इलेक्शंस होंगे और उसके बाद हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड, जम्मू एंड कश्मीर के इलेक्शंस होंगे हरियाणा के, तो आपको देख के पता चलेगा कि वो 15-20 परसेंट जो लोग केवल टीना फैक्टर की वजह से बीजेपी को वोट दे रहे थे, उसमें आधे इंडिया अलायंस की तरफ़ आ जाएँगे और पूरा मैट्रिक्स बदल जाएगा।
जी, लेकिन सर अभी राहुल गांधी की जो सियासत, जिस सियासत की हम बात कर रहे हैं और जो सियासी तस्वीर आप दिखा रहे हैं, निश्चित तौर पे वो पूरी भाजपा के लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं। ऐसे में अब भाजपा जो है लगातार चर्चा कर रही है, लगातार ये देख रही है कि जब राहुल गांधी आगे बढ़ रहे हैं, लगातार उनकी जो जो विश्वास है उनका, लोगों का विश्वास उनके प्रति है, वो बढ़ रहा है, तो भाजपा क्या उसका समाधान निकालने के लिए कोई बड़ा कदम नहीं उठाएगी? जिस तरीके की बात अभी आपने लोकसभा में स्पीच का जिक्र किया, स्पीच में हम लोगों ने देखा कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित पूरी टीम मोदी जो है वो भिड़ी रही कि राहुल गांधी का स्टेटमेंट, राहुल गांधी का वक्तव्य पूरा ना होने पाए, बार बार टोका टाकी करते रहे। इसके बाद लोकसभा स्पीकर के पास बाकायदा लिखित कंप्लेन की गई है, कार्रवाई की मांग की गई है, जबकि उनके भाषणों का मैक्सिमम हिस्सा स्पंज कर दिया गया है। तो क्या ऐसे में राहुल गांधी को डाउन करने के लिए भारतीय जनता पार्टी कोई बड़ा कदम नहीं उठा सकती है, कार्रवाई नहीं करती हुई देखी जाएगी?
चले राम प्रकाश जी, एक डेविल्स एडवोकेट का गेम खेलते हैं। ये मैं आप सोचिए, आप मान लीजिए मोदी जी हों और मैं राहुल गांधी हूँ, आप क्या करेंगे? What would you do? आप बताइए, आपके दिमाग में क्या आता है, आप क्या करेंगे? अगर आप हिंसा करेंगे, जो इन्होंने अहमदाबाद में की, इन्होंने दफ्तर के अंदर तोड़फोड़ की, राहुल गांधी पहुँच गया वहाँ पर और राहुल गांधी ने जाके अपने जो कार्यकर्ता थे, और उसमें देखिए कार्यकर्ताओं ने, कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने उपद्रवियों का सामना किया। पूरे गुजरात में मैसेज किया गया कि राहुल गांधी जो कह रहे थे कि हिंदू दो प्रकार के होते हैं, एक उपद्रवी होते हैं और एक शांत होते हैं, जो हम जैसे होते हैं, जो असली सनातनी होते हैं, असली हिंदू होते हैं। कल मैं एक चर्चा में था, मैंने यही बात कही कि हिंदू दो प्रकार के होते हैं। कह रहे हैं साहब हिंदू कैसे दो प्रकार, हिंदू तो एक ही प्रकार के होते हैं, आप हिंदुओं में भेद क्यों कर रहे हैं? अरे रावण और राम एक जैसे थे क्या? रावण हिंदू था लेकिन खराब हिंदू था।
कंस जो था वो आ, मामा था भगवान श्री कृष्ण का, हिंदू था ना, लेकिन खराब था। कौरव पांडव हिंदू थे, कौरव खराब थे, पांडव अच्छे थे। तो हिंदुओं में भी ऐसे हैं जो उपद्रवी हैं, जो भेद करते हैं, जो लड़ाई कराते हैं, जो हिंसा करते हैं, और 99 परसेंट हिंदू ऐसे हैं जो ऐसा नहीं करते हैं। तो भेद तो है। तो वास्तविकता में जितना ज़्यादा उपद्रव करेगी बीजेपी और बाधा डालेगी, उतना ज़्यादा बीजेपी को नुकसान होगा, और नहीं डालेगी तो भी नुकसान होगा। तो आपके पास कोई विकल्प नहीं है, केवल विकल्प एक है, केवल एक विकल्प है जो मोदी जी कर नहीं सकते। वो यह है कि मोदी जी भी असम चले जाएँ, मोदी जी भी मणिपुर चले जाएँ, मोदी जी भी जाके राजमिस्त्रियों के साथ जाके गारा खोल लें। अब मोदी जी को तो रूस गए हुए हैं वो घूमने अपना बस्ती से, कभी वो इटली चले जाते हैं, कभी अमेरिका चले जाते हैं और पाँच ड्रेस बदलते हैं। अब पाँच ड्रेस बदलने वाला व्यक्ति जो काम राहुल गांधी कर रहे हैं, Modi ji can not do it. What Modi ji is doing, Rahul can do it. भाई राहुल गांधी गए, कैम्ब्रिज गए, ऑक्सफोर्ड गए, विदेश गए, इंटेलेक्चुअल फोरम पे बैठ के बातें की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो जो काम मोदी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाते, इंटेलेक्चुअल से बात नहीं कर पाते, वो राहुल गांधी कर सकते हैं। प्रकार से वो राहुल गांधी के जो रथ है उसको रोक सकते हैं। आप बताइए, एक तरीका बताइए। मान लीजिए आप एडवाइजर होते बीजेपी के, तो आप क्या करते जिससे कि राहुल गांधी जिस एनर्जी के साथ लीडर अपोजिशन का भी रोल अदा कर रहे हैं, रोज दो तीन जगह जाके वो दुखियों के आँसू पोंछ रहे हैं, what alternative do you have to fight it?
Sir Gujarat में अभी खैर वो तो अलग चीज़ें हैं, लेकिन गुजरात की बात अभी हो रही थी। गुजरात इस समय बहुत चर्चा में है। मोदी जी की वजह से नहीं, इस समय गुजरात राहुल गांधी की वजह से चर्चा में है। जब से उन्होंने सदन के अंदर ये कहा है कि आप लिख करके ले लीजिए कि हम आपको गुजरात में हराने जा रहे हैं, तब से गुजरात की एक अलग रूप में चर्चा हो रही है। अब वो यही बात जाके गुजरात में भी कह रहे हैं, तो मोदी जी की धरती से जब जा करके उनको ललकार रहे हैं, इसका क्या कुछ असर होगा? क्योंकि अभी दो बड़े राज्यों के और अहम राज्यों के चुनाव हैं जिनका आपने ज़िक्र किया, उसके अलावा लाइन से चुनाव शेड्यूल्ड है। जम्मू कश्मीर है, झारखंड है, बिहार है, सारे राज्य हैं और ये सारे चुनाव जो है निश्चित तौर पे अगर भाजपा के खिलाफ जाते हैं तो फिर केंद्र की सरकार पर उसका सीधा असर होगा।
देखिए ऐसा है, गुजरात जो है वो मोदी जी का राज्य नहीं है, वो महात्मा गांधी का राज्य है।
मोदी मोदी जी का गृह राज्य है, ठीक है।
अरे महात्मा गांधी का गृह राज्य है और द्वारकाधीश का स्थान है।
जी।
तो गुजरात जो है बड़ी पवित्र भूमि है और बड़ी तेजस्वी और ओजस्वी भूमि है। ये तो गुजरात वासियों को हिंदू मुसलमान के नैरेटिव में फंसा के और प्रपंच करके एक दिशा में ये ले गए थे। मैं गुजरात गया, गुजरात घूमा, गुजरात वासियों से मैं मिला, तो वास्तविकता में राहुल गांधी ने उस चीज को छेड़ दिया है। उत्तर प्रदेश के अंदर आप सोचिए, इलेक्शन के पहले कोई भी कोई भी ये कह रहा था क्या कि उत्तर प्रदेश में इतनी बुरी हालत होगी बीजेपी की? महाराष्ट्र में कह रहे थे कि बुरी हालत होगी, बंगाल में भी हो सकती है, हो जाए। उत्तर प्रदेश के बारे में कम से कम एक राज्य के बारे में कोई ये नहीं कह रहा था विशेषज्ञ कि उत्तर प्रदेश के अंदर ये कोई कह रहा था साठ मिलेंगी, कोई कह रहा था पचपन मिलेंगी, कोई कह रहा था बहत्तर मिलेंगी, कोई कह रहा था अस्सी के अस्सी मिलेंगी। और समाजवादी पार्टी ने धो दिया। क्यों धो दिया? वही चीज़ गुजरात में होगी। गुजरात के अंदर जो खाम अलायंस बनाया था माधव सिंह सोलंकी ने, वो खाम अलायंस आज भी बन रहा है। क्षत्रिय जो हैं, जो कि पुरुषोत्तम रूपाला के स्टेटमेंट की वजह से पिछली बार उन्होंने पूरी तरह से विरोध किया था, आज वही खाम कॉम्बिनेशन वहाँ काम कर रहा है। और क्योंकि वहाँ पे राहुल गांधी के, वहाँ पे कांग्रेस के मुख्यालय पे बीजेपी वालों ने आक्रमण किया और ये सिद्ध कर दिया कि वो लोग उग्र हैं, तो इसलिए गुजरात वाले जो बेसिकली शांति के समर्थक हैं, महात्मा गांधी के समर्थक हैं, थोड़े दिन के लिए दिग्भ्रमित हो गए थे, तो राहुल गांधी ने जो अलग जगाई है, अच्छा उसके बाद वो मणिपुर पहुँच गए, आसाम पहुँच गए। अब आसाम के इलेक्शन में आप देखिएगा क्या होगा, हिमंत विश्व शर्मा फिर बिस्कुट खाने पहुँच जाएँगे राहुल गांधी के घर।
जी। आ, सर राहुल की एक चीज़ और इस समय दिख रही है, गुजरात और गुजरात की बात हो रही है। राहुल गांधी दौरे कहीं के भी कर रहे हो, लेकिन जो वक्तव्य है उनका, जो बयान आ रहे हैं उनके, वो काफ़ी सेंट्रलाइज हो गए हैं यूपी और गुजरात को लेकर के। तो क्या कोई बड़ा गेम गेम प्लान चल रहा है इस समय? क्योंकि यूपी में एक तरफ़ इतनी बड़ी सफलता मिली है, दूसरी तरफ़ उपचुनाव होने जा रहा है। इसके अलावा बार बार ये कहा जाता है कि भाई दिल्ली की सत्ता का रास्ता जो है वो यूपी से ही जाता है, खुद राहुल गांधी यहाँ से सांसद हैं, तो पूरा फोकस यूपी और गुजरात पे ही किए हुए हैं दोनों लोग।
देखिए, एक बहुत बड़ी गलती बीजेपी कर रही है। अखिलेश यादव और राहुल गांधी अवधेश प्रसाद को जितना ज्यादा सम्मान दे रहे हैं और जितना जाके आगे बढ़ा रहे हैं, और बीजेपी उसी ट्रैप में फंस रही है। बीजेपी अवधेश प्रसाद पे अटैक करना उन्होंने शुरू कर दिया। अरे वो ये नहीं समझ रहे हैं कि अवधेश प्रसाद बेसिकली आज जो पीडीए अलायंस अखिलेश यादव ने बनाया है और जिसका ओबीसी के बाद राहुल गांधी कर रहे हैं, उस वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं। और ये संजय निषाद हों, अनुप्रिया पटेल हों और ओपी राजभर हों, ये ओपी राजभर के बेटे भी इलेक्शन हार गए और उधर संजय निषाद के बेटे भी इलेक्शन हार गए। तो ये जो पोलराइजेशन हो रहा है अवधेश प्रसाद को सामने करके, जिस प्रकार से दलित चेतना को जगाने की बात कर रहे हैं और संविधान को बचाने की बात अखिलेश यादव और राहुल ये कर रहे हैं, और जितना ज्यादा बीजेपी अवधेश प्रसाद पे अटैक कर रही है, आपके उनको सुरेश को अगर इन्होंने लोकसभा का अध्यक्ष बना दिया होता, नहीं बनाया आपने एक दलित को, आपने एक वैश्य समाज के आदमी को बना दिया।
अब डिप्टी स्पीकर पे भी अगर आप नहीं बनाना चाहते अवधेश प्रसाद को तो मैसेजिंग जो है, जो अखिलेश यादव चाह रहे हैं कि आप लोग पीडीए को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, ओबीसी को आगे नहीं बढ़ना चाहते, नहीं चाहते, दलितों को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, और यही इक्वेशन जो है गुजरात के अंदर काम करेगी। भाई देखिए, हर जगह let us be very frank 50 percent OBC हैं, और दलितों को मिला लीजिए, मुसलमानों को मिला लीजिए तो 80 परसेंट है। तो 80 20 की लड़ाई में कैसे मनुवाद जीत सकता है, कैसे सवर्णवाद जीत सकता है, जबकि 80 परसेंट पॉपुलेशन तो ओबीसी और दलित एससी एसटी की है और मुसलमानों की है।
जी जी। सर चलते चलते अंत में एक चीज मैं जरा इस पूरे उससे अलग, इस समय उत्तर प्रदेश जो है वो हाथरस को लेकर के काफी चर्चा में है। मायावती जी का जो बयान आया है, मायावती जी ने सीधे उस बाबा की गिरफ्तारी की मांग कर दी है, जबकि दूसरे जो सियासी दल है, इनफैक्ट चाहे वो अखिलेश यादव हो, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हो, ये सारे लोग सीधे बाबा से, बाबा पर कुछ भी बोलने से या उसकी गिरफ्तारी की बात करने से अभी तक बचते रहे हैं। किसी ने भी इस, इसकी, इसकी पहल नहीं की, लेकिन मायावती ने सीधे गिरफ्तारी की मांग कर दी उस बाबा की। तो क्या ये मायावती अपने लिए आपदा में अवसर देख रही हैं?
नहीं, चंद्रशेखर आजाद ने भी की है। चंद्रशेखर आजाद ने भी कहा है कि वो मक्कार है नेता और उसको गिरफ्तार कर लेना चाहिए, क्योंकि देखिए ये एक ऑल्टरनेटिव पावर सेंटर बन के उभर रहा था, क्योंकि ये भी जाटव समाज का है, चंद्रशेखर आजाद भी जाटव हैं, बहन जी भी जाटव हैं, तो वो बेसिकली एक ऑल्टरनेटिव पावर सेंटर बन रहा था। और मैनपुरी, इटावा और ये उत्तर प्रदेश के वेस्टर्न यूपी के अंदर उसका प्रभाव बढ़ता चला जा रहा था, जो चंद्रशेखर आजाद के लिए भी खतरे की घंटा था, घंटी थी, और बहन जी भी खतरे की घंटी थी। हो सकता है बाकी विपक्षी दलों के लिए खतरे की घंटी ना हो, क्योंकि जितना चंद्रशेखर आजाद कमजोर होते हैं और मायावती कमजोर होते हैं, उतना बाकी पार्टियों को फायदा होता है। तो ये तो देखिए उसका मेन कारण है। लेकिन जहां तक मेरा व्यक्तिगत विचार है, मेरे हिसाब से देश के अंदर अंधविश्वास पे कंट्रोल होना चाहिए और देश को 21वीं शताब्दी ले जाने में ये जो ढोंगी बाबा और ये जो फकीर हैं, पीर फकीर हैं, ये देश को 21वीं शताब्दी की विपरीत दिशा में ले जा रहे हैं। ये राष्ट्रहित में नहीं होना है। इसलिए जिस प्रकार के ढोंगी लोग हैं उनसे सरकार ये कहे, मान लीजिए ये बाबा कहता था कि मैं भगवान का अवतार हूं, श्री कृष्ण का अवतार हूं, तो चीफ मिनिस्टर को इनको ये कहना चाहिए कि आप ऐसा कीजिए, आप ये जो मरे हुए लोग हैं 121 लोग, इसमें से 100 लोगों को जिंदा कर दीजिए, हम आपको 100 करोड़ की धनराशि दे देंगे। अरे भैया, तुम अगर भगवान हो, भगवान का अवतार हो, तो कुछ तो ऐसा करके दिखाओ और प्रत्यक्ष प्रमाण दो कि तुम कर सकते हो। देश से गरीबी दूर कर दो, महंगाई कम कर दो। टमाटर 100 रुपए हो गया है, आप तो नहीं खरीदते होंगे, मैं तो खरीदता हूं, मुझे पता है। कोई सब्जी 70-80 रुपए से कम नहीं है।
पेट्रोल डीजल के दाम कम नहीं कर रहे, रूस से जो है आयात कर रहे हैं फोर्टी परसेंट डिस्काउंट पे, और हम लोगों को वही सौ रुपए में बेचे चले जा रहे हैं। हर चीज़ हमारे जितनी फैसिलिटी दे रखी थी, विड्रॉ कर रखी थी, तो लूट मची हुई है। तो ये जो ये आसाराम बापूजी और राम रहीम और फलाने बाबा और ढोंगी बाबा, ये जनता को गुमराह करके और गरीब जनता का शोषण जिस प्रकार से करते हैं, इसमें हिंदुस्तान के अंदर रोक लगनी चाहिए। ये मेरा व्यक्तिगत विचार है।
जी, चलते चलते अंत में एक चीज मैं बता दूँ, आपने कहा खरीदने और बेचने की बात, हम लोग के घर में चर्चा होती है, चर्चा इस चीज को लेकर के होती है कि जब हम लोग के यहाँ गेहूँ बेचा जाता है और जब घर में आटा खरीदा जाता है तो इन दोनों की तेरह रुपए पंद्रह रुपए में बिकने वाले गेहूँ का आटा जब हम लोग बयालीस पैंतालीस रुपए में खरीदते हैं तो चर्चा इस बात की होती है कि यार ये है क्या, आखिर इस तेरह रुपए की लागत कितनी आती है कि पैंतालीस रुपए में बेचा जाता है आटा, चालीस रुपए में बेचा जाता है, पैंतीस रुपए, अड़तीस रुपए, अलग अलग हिसाब किताब समय समय बाद। उसी तरीके से दूसरे अनाज हैं, जिस जो धान बेचा जाता है बारह रुपए किलो पे, बारह सौ रुपए कुंटल बेचा जाता है सर, उसका चावल जब हम खरीदने जाते हैं तो वो अड़तालीस रुपए किलो मिलता है। अब उस धान से चावल बनाने की प्रक्रिया की लागत कितनी है, वो बमुश्किल एक रुपए बीस पैसे है, क्योंकि घर पे भाई धान से चावल बनवाया जाता है तो वो भी पता है हम लोगों को, तो एक रुपए बीस पैसे है, बाकी पैसा कहाँ जाता है? गेहूँ से आटा बनवाने की जो लागत है वो अस्सी पैसे प्रति किलो है, अब बाकी पैसा कहाँ जाता है? भाई ठीक है कि मान लीजिए आपने मशीन से बनवाया, उसमें एक अलग थोड़ी प्रक्रियाएँ हैं, या उसकी एक कॉस्ट है, औद्योगिकरण की एक कॉस्ट है, टैक्सेस भी जोड़ लीजिए, लेकिन क्या तब भी दोगुने से ज्यादा का अंतर आ जाता है? ये ये जो सवाल है ना, ये इसका जवाब हम लोग अभी भी ढूंढ नहीं पाते हैं, हालाँकि उसके जवाब बहुत सारे अलग-अलग उस पर मिल जाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद अखिल सर।